है नेटवर्क नेटवर्क दिया हुआ है जिसकी कैपसीटी दिए आप देखो यह चार कैपसीटर दिए भी गोल्ड की बैटरी लगी यह connected S1 in figure the ratio of the charge C2 or C4 कहां गया C2 or C4 यह C4 है और यह C2 है इन पे charge का ratio निकालना है तो आप देख रहे हैं यह जो तीनों है यह तीनों किसमें connected है series में तो इनकी equivalent capacity आ जाएगी 1 upon C1 plus 1 upon C2 plus 1 upon C3 तो 1 upon C1 की value कितना बोलो C है plus 1 upon C2 की value कितना है 2C है plus 1 upon C3 की value कितना है 3C क्योंकि मैं इनकी capacity निकालूंगा तो जब इनको मैं जोड़ूंगा तो 1 upon C equivalent आ जाएगा वो आ जाएगा यह 11 upon 6C मतलब C equivalent in series में आ जाएगा 6C upon 11 this is the equivalent capacity अब equivalent capacity यहां से हमें इतना मिल जाएगा तो अब यह जो नया circuit है 6C upon 11 तो हमें कुछ ऐसा दिखेगा एक हमारे पास capacity है 6C upon 11 का और दूसरा capacity है C4 की value कितनी है 4C का और यह दोनों एक battery से यहां से plus minus V volt की battery से connect है तो circuit थोड़ा simple हो गया simplify का लिया अब यहां से जो battery charge Q बेजी तो इसको मिला charge Q1 और इसको मिला charge Q2 क्योंकि capacity अलग अलग है तो हमारा जो finally solution है ratio of C2 और C4 मतलब हमें यह देखो इन तीनों पर यहां से जो battery charge बेजेगी इन तीनों पर तो charge सेम होगा वाई क्योंकि series में charge सेम होता है तो इन तीनों पर जितना charge इन तीनों पर होगा उतना charge 6C upon 11 पर भी होगा तो अगर मैं इनको हमें चाहिए Q1 upon Q1 की value चाहिए मतलब finally मुझे Q2 upon Q1 की value चाहिए हो तो Q1 is equal to क्या आ जाएगा यहां से Q1 इसके cross potential difference भी है इसकी capacity तो Q1 is equal to Cb होता है Q is equal to Cb तो 4C और multiplied by the that is the Q1 और Q2 की value कितनी आ जाएगी तो Q2 इसके cross जो इस पर जो charge है इसकी capacity 6C upon 11 और इसके cross potential difference भी ही रहेगा दोनों का अब divide कर तो finally solution मिल जाएगा तो Q2 upon Q2 की value आ जाएगी on 22 that is b option say I am not a बरावर next question